Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 21st of May 2021. तो गाइज आज है तारीख 21 मई 2021 और है फ्राइडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है सीरिया को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। ओके, now शुरुआत करते हैं, लेकिन शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं, देखो वीडियो क्यों लेट हुआ है, वीडियो मैं एक बार ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुका हूं, उसमें साउंड नहीं आया ना, उसके बाद मुझे यहाँ पे दोबारा रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। दूसरी चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट वो क्या है, देखो कल के दिन क्या हुआ था, मैंने रात में हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मैंने सारी द हिंदू की पीडीएफ डिलीट कर दी है। वो क्यों? क्योंकि कॉपीराइट का एक इशू आ रहा है, उसकी वजह से मुझे ये सब डिलीट करना ही पड़ा। नाउ अब आप पूछोगे कि ये अब ये पीडीएफ आएगी या नहीं आएगी, तो देखो ये आएगी, लेकिन उसके लिए आपको करना क्या होगा, ये मैं अभी जैसे वीडियो अपलोड होगा उसके बाद ये द हिंदू की पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप में अपलोड कर दूंगा। फटाफट आप लोग डाउनलोड कर लेना, क्योंकि ये पीडीएफ रात के आठ बजे तक रहने वाली है। रात के आठ बजे पीडीएफ को मैं डिलीट कर दूंगा, ओके, क्योंकि ये कॉपीराइट का इशू है, इसमें हम लोग कुछ कर भी नहीं सकते हैं, तो आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा इस चीज़ को मैनेज कर लीजिएगा। ओके, now I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं, और यहाँ पे पहला आर्टिकल बात करता है, गवर्नमेंट ने एडवाइस दी है और ये बोला है कि देखो जो एरोसॉल्स हैं वो ट्रैवल कर सकते हैं लगभग दस मीटर तक। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए वेंटिलेशन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। हुआ क्या है, देखो हुआ ये है, यहाँ पे ये बोला जा रहा है अगर आप लोग इंडोर स्पेसेस में बैठे हो, ठीक है, घर में बैठे हो, अगर यहाँ पे ट्रांसमिशन का खतरा है कोविड नाइन्टीन का, तो उसके लिए यहाँ पे सबसे बड़ा जिम्मेदार क्या होगा, सबसे बड़ा जिम्मेदार होगा एरोसोल और उसके बाद जो ड्रॉपलेट्स होते हैं वो। Now question ये है कि एरोसोल्स और ड्रॉपलेट्स क्या होते हैं, चलो मैं आपको बताता हूँ। नाउ यहाँ पे आप लोग एक पिक्चर देख पा रहे होंगे, ये जो बड़े बड़े कलर के रेड डॉट हैं ये लार्ज ड्रॉपलेट्स है, जो छोटे वाले डॉट हैं वो हैं एरोसोल्स, ठीक है। तो ये जो एरोसोल्स होते हैं काफ़ी टाइनी पार्टिकल होते हैं हमारे सलाइवा का, हम बोलते हैं तो छोटे छोटे पार्टिकल्स निकल रहे होते हैं, हमें नहीं पता होता, ठीक है। तो इसके थ्रू भी ये ट्रांसमिट हो सकता है ये इन्फेक्शन। तो क्या होगा, अगर आपको प्रोटेक्शन चाहिए तो घर के अंदर एक वेंटिलेशन होना चाहिए, अच्छा खासा खिड़की बड़ी सी हो, ठीक है, उसमें हवा अच्छी तरीके से उसको फ्लो कर रही हो, ठीक है। तो फिर क्या होगा, ये जो ट्रांसमिशन है इसका रिस्क काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। दूसरी तरफ अगर हम बात करें, अगर आप लोग बाहर जा रहे हो तो मास्क काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप एग्जाम्पल देख सकते हो, अगर आपके पास मास्क है, आपने मास्क लगा रखा है, तो चाहे कैसा भी एरोजोल हो आपको इन्फेक्ट नहीं करने वाला। एक अच्छा मास्क आप लोग लगा के ज़रूर जाया करो बाहर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ठीक है, एक इमेज यहाँ पे ये भी दी गई है जिसमें ये बताया गया है अगर सामने वाले दोनों व्यक्ति ने मास्क लगा रखा है तो इनफैक्ट भले ही किसी को कोविड नाइन्टीन हो, ठीक है, ये इन्फेक्शन हो, तो ये आपके अंदर ट्रांसमिट होना इसका जो खतरा है वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। इनफैक्ट ये ना के बराबर हो जाता है। तो काफ़ी ज़रूरी है मास्क को लगाना। ओके ना उसके बाद यहाँ पे ये चीज़ बताई गई। उसके बाद यहाँ पे मैंने आपको बताया जो वेंटिलेशन है वो इस ट्रांसमिशन के रिस्क को कम कर सकता है। तो यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहली बात वेंटिलेशन में रखना है। कोई आपका यहाँ पर इन्फेक्टेड पर्सन है, ठीक है, तो उससे यहाँ पे रिस्क होता है कि ट्रांसमिट हो सकता है ये वायरस। तो यहाँ पे अगर आप लोगों को क्या करना है, वेंटिलेशन है तो ये रिस्क भी कम हो जाएगा ना। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने जैसा बताया था, जो ये ड्रॉपलेट्स और एरोजॉल्स हैं ये की ट्रांसमिशन है, मतलब इनसे ज़्यादातर ट्रांसमिशन देखने को मिल जाए मिल ही जाता है हम लोग को। ओके ना उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल। यहाँ पे बात करी गई है जो म्यूकर माइकोसिस है उसको डिक्लेयर कर दिया गया है एक एपिडेमिक डिजीज़। और यहाँ पर आप देख पाओगे ये एपिडेमिक क्या होते हैं, ये हमारे लिए ज़्यादा जानना इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग बात करें कोविड नाइन्टीन की तो ये कौन सी डिजीज़ है, ये पेंडेमिक है। किसने डिक्लेयर करा है, इनफैक्ट कौन डिक्लेयर करता है, वो करता है W H O World Health Organization. Pandemic यानी एक महामारी। अब हम क्वेश्चन ये उठता है ये पेंडेमिक और एपिडेमिक के बीच में क्या डिफरेंस होता है, तो चलो हम कवर करते हैं। नाउ यहाँ पे आप लोग पिक्चर देख पाओगे, देखो एपिडेमिक डिजीज़ कौन सी होती है जो एक पर्टिकुलर एरिया में फैले, ठीक है, यहाँ पर एक पर्टिकुलर एरिया में हो गया और काफ़ी तेज़ी से फैले, लेकिन हम लोग पता लगा सके कि हाँ यार in in certain numbers of people के अंदर ये इन्फेक्शन फैला है ना। उसका जो पैंडमिक होता है ये पूरे दुनिया भर में आप देख पाओगे फैलना चालू हो जाता है। इनफैक्ट हम लोग इसमें यह भी नहीं पता लगा सकते कितने नंबर ऑफ पीपल इन्फेक्टेड हैं इस डिजीज़ से और यहाँ पर कितने लोगों की जान जा रही है। सब हम लोग यहाँ पर काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है इसको प्रेडिक्शन प्रेडिक्ट करना। ओके, तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। नाउ ये म्यूकर माइकोसिस है क्या, तो हमने रिसेंटली डिस्कस किया था, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है। क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन वाले जो भी पर्सन है, अगर उनको डायबिटीज़ वगैरह की जैसी प्रॉब्लम है तो उनके अंदर ये म्यूकर माइकोसिस भी डेवलप होता हुआ नजर आता है। और सेकेंड चीज़, अगर किसी ने ज़्यादा स्टीरॉइड्स लगवा लिए, ज़्यादा इंजेक्शंस वगैरह हैं जिससे उनका ग्लूकोज लेवल बढ़ चुका है, तो उनको भी यहाँ पर ये म्यूकर माइकोसिस हो जाता है, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। ये एक फंगल इन्फेक्शन है, फंजाई से होता है और ये हमारे वेरियस ऑर्गन्स को अफेक्ट करता है, जैसे कि ब्रेन को अफेक्ट करता है, बहुत सारे इंटरनल डैमेज कर देता है, ईयर, नोज, थ्रोट, माउथ, इन सबको यहाँ पे काफ़ी तगड़ा डैमेज होता है इस म्यूकर माइकोसिस से। ओके, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अगर आप कहो कि चलो कोविड का तो सोल्यूशन आ गया, हमारे पास वैक्सीन है, म्यूकर माइकोसिस का क्या सोल्यूशन है? हाँ, तो इसका भी सोल्यूशन है, इसको आपको ध्यान में रखना है। इसका एक सोल्यूशन ये है, हमारे पास ड्रग है एम्फोटेरिसिन बी करके, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। देखो होता क्या है ना, इसमें बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, आँख वगैरह में सूजन देखने को मिल जाती है। इनफैक्ट हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था, आपको मालूम होगा एडिटोरियल सेक्शन में, कि कभी-कभी तो ऐसा सोल्यूशन हो जाता है इसका कि आँख निकालना ही एक सोल्यूशन है, वरना ये इन्फेक्शन और फैलता रहेगा।
ओके, नाउ उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको एक आइडिया रखना है इसके बारे में, क्योंकि एडिटोरियल सेक्शन में ये सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं। आज मैं उसका एग्जाम्पल भी दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे ये बोला गया है कि देखो ये जो वायरस से लड़ते लड़ते सभी लोग लड़ रहे हैं, उसके साथ साथ डॉक्टर्स एक वॉरियर की तरह काम कर रहे हैं, कोरोना वॉरियर हैं ये लोग, लेकिन उसमें भी काफ़ी हद तक डॉक्टर्स जो है वो शिकार हुए इस कोविड नाइन्टीन के। बहुत सारे डॉक्टर्स की जान भी गई। हमने हाल ही में देखा था एक लिस्ट आई थी जिसमें बिहार में टॉप, आप कह सकते हो ये बिहार जो है टॉप लिस्ट में आया था और काफ़ी सारे डॉक्टर्स की वहाँ पर जान गई थी इस कोविड नाइन्टीन की वजह से। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आज हालत सी ख़राब हो गई, पता है अभी मैं 40 मिनट की वीडियो रिकॉर्ड करी है, वो 40 मिनट की वीडियो बेकार हो गई है, मैंने प्लग इन प्लग इन नहीं करा माइक का, तो फिर सब बेकार हो गया यार। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे नेक्स्ट आर्टिकल, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जो हमारे कल्चर मिनिस्टर हैं प्रहलाद सिंह पटेल, इन्होंने बोला है जो नेशनल आर्चीव है ये सेफ रहने वाला है, इसको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ पे हो क्या रहा है, इससे क्यों दिक्कत हो रही थी, इससे आपको मालूम होगा दिल्ली के अंदर हम लोग सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं, इस पर काम चालू भी हो गया है। अब यहाँ पर इस प्रोजेक्ट की वजह से ये जो नेशनल आर्चीव है यहाँ पे दिक्कत हो सकती थी, लेकिन यहाँ पर जो हमारे कल्चर मिनिस्टर हैं इन्होंने बोला यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए और होगी भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बोल दी हैं। जैसे कि देखो ये जो नेशनल आर्चीव है क्या होता है मैं भी आपको बताऊँगा। यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो ये बिल्डिंग है इसकी नेशनल आर्चीव की, यहाँ पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रखे हैं, इनको भी नहीं छुआ जाएगा जैसे जैसे ये प्रोजेक्ट चलेगा। ओके, तो इसके बारे में यहाँ पे बताया गया। और उसके साथ यहाँ पर एक चीज़ और ये बोली गई, ये जो हमारे पास नेशनल आर्चीव वाली बिल्डिंग है, ओके, और उसके बाद हमारे पास इस बिल्डिंग के अंदर हमने एक छोटी सी बिल्डिंग और ऐड कर रखी थी जिसको हम लोग बोल रखा है हमने एनेक्स बिल्डिंग, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि उसको हम लोग डिमोलिश करके उसको रिप्लेस करेंगे नई से, लेकिन जो ये पुरानी वाली बिल्डिंग है इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। ओके, अब आपको मैं बता देता हूँ, चीज़ें कनेक्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ों को कनेक्ट करना, आप बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे इसके अंदर। चलो मैं आपको बताता हूँ यार, अच्छे से क्लियर करेंगे। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ते हैं सबसे पहले। देखो मैंने काफ़ी सारे यहाँ पे दूसरे टेलीग्राम चैनल पर ये शेयर कर रखे हैं। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट क्या है आपको मालूम होगा, दिल्ली के अंदर इंडिया गेट आपको देखने को मिलेगा और आप तीन किलोमीटर सामने चलोगे तो आपको राष्ट्रपति भवन देखने को मिलेगा। जो जो उसके बीच का एरिया है यहाँ पर डेवलपमेंट हो रहा है और डेवलपमेंट में सारी चीज़ें नई नई बन रही हैं, जैसे कि नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग बन रही है, कॉमन सेंट्रल सेक्रेटेरिएट बनना है और हमारे प्राइम मिनिस्टर का नया रेसिडेंस बनना है, वाइस प्रेसिडेंट का नया रेसिडेंस बन रहा है, बिल्डिंग बन रही है नई प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की। तो इसी के बीच यहाँ पर यह बोला गया कि ये जो रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट है इससे हम लोगों का जो नेशनल आर्चीव है उसको कोई खतरा नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है, ये नेशनल आर्चीव इतनी देर से चला तो रहे हैं, नेशनल आर्चीव है क्या? चलो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखो ये जो नेशनल आर्चीव ऑफ इंडिया है ये एक अटैच ऑफिस है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर में आता है। और कल्चर मिनिस्टर कौन है हमारे? प्रहलाद सिंह पटेल, जिन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है कि इस रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के दौरान यहाँ पर इसको कुछ नहीं होने वाला।
और आप देख पाओगे इस नेशनल आर्चीव को हमने सबसे पहली बार बनाया था 1891 में। आपको ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। देखो जो यहाँ पे क्वेश्चन बनते हैं ना यूपीएससी प्रीलिम्स में भी आप देख पाओगे, तो ये बॉडीज से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन बनते हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे इसको एस्टेब्लिश करा गया 11 मार्च 1891 में, कोलकाता में इसको एस्टेब्लिश करा गया था। नाउ उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, हमने जो है इसको ट्रांसफ़र कर दिया कोलकाता से, हमने ट्रांसफ़र कर दिया दिल्ली के अंदर 1911 में। और फिर वहीं पर हमने एक कह सकते हो एक नेशनल आर्चीव ऑफ इंडिया की एक प्रेजेंट बिल्डिंग जो बनी हुई है वो 1926 में, एक तरीके से आप कह सकते हो जो ये ट्रांसफ़र हुआ है कलकत्ता से न्यू दिल्ली के अंदर इस बिल्डिंग का, वो 1926 आप कह सकते हो, ठीक है। 1926 में ही यहाँ पर एक नया कंस्ट्रक्शन हुआ बिल्डिंग का, ठीक है। जो प्रेजेंट बिल्डिंग आज के टाइम पर आप देख पाओगे इसको बनाया गया था 1926 में। अब जिसको डिज़ाइन किया था सर एडविन ल्यूटिन्स ने, एडविन ल्यूटिन्स ने और भी बहुत सारी चीज़ें डिज़ाइन करी थी। नाउ यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि जो देखो क्या है इसमें कि इस नेशनल आर्चीव ऑफ इंडिया को हम लोग इंपीरियल रिकॉर्ड डिपार्टमेंट बोलते हैं। यहाँ पे बहुत सारा रिकॉर्ड रखा हुआ है, बहुत सारा डेटा रखा हुआ है। ओके, नाउ जो ये ट्रांसफ़र हमने जो है, चलो ये सारी चीज़ें बताई गई हैं कि हमने बाद में क्या करा था, जैसे जैसे हमने बिल्डिंग शिफ्ट करी दिल्ली के साइड आए, वैसे हमने जो है अपना रिकॉर्ड धीरे धीरे हमने सारा ट्रांसफ़र करा। नाउ आज के टाइम पे यही सारा जो इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स है वो रखा हुआ है, तो उसी को लेकर यहाँ पर बात करी गई है कि अब यहाँ पर बिल्डिंग के अंदर कोई चेंज नहीं आएगा, जो पुरानी वाली बिल्डिंग है उसके अंदर कोई चेंज नहीं आएगा। जो हमने आज़ादी के बाद एक थोड़ी सी बिल्डिंग इसके अंदर और जोड़ी थी उसको हम लोग वापस से रिन्यू करने वाले हैं इस सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंदर। ओके, बाकी यहाँ पर और कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। तो इंपॉर्टेंट क्या था हमारे नेशनल आर्चीव ऑफ इंडिया के बारे में, और ऐसी चीज़ बहुत सारे लोग होंगे जिन्होंने पहली बार पढ़ा होगा नेशनल आर्चीव ऑफ इंडिया के बारे में। ना उसके बाद आते हैं पेज नंबर नाइन के ऊपर। यहाँ पर आप देख पाओगे एक आर्टिकल ये है और यहाँ पे बात करी गई है चाइना ने कंप्लीट कर लिया है तिब्बत हाईवे। नाउ ये जो तिब्बत हाईवे है आप देख पाओगे अरुणाचल प्रदेश के पास में ही बना है, और यहाँ जो अरुणाचल प्रदेश में हमारा और चाइना का जो बॉर्डर एरिया है उसके बीच में हमेशा से ही डिस्प्यूट रहा है, और उसी एरिया में यहाँ पर चाइना ने तिब्बत हाईवे बना लिया है और इस हाईवे को कंप्लीट कर दिया है। और यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि देखो ये कौन सी रिवर के ऊपर बना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको देखने को मिलेगा। ये चाइना के अंदर एक रिवर है तिब्बत के अंदर, बेसिकली यारलुंग ज़ैंगबो। और जो ये यारलुंग ज़ैंगबो है अगर इसको बात करें तो ये इंडिया के अंदर भी बहकर आती है, और इंडिया के अंदर और तिब्बत के अंदर एक तरीके से तिब्बत में हम लोग इसको ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं और इंडिया के अंदर भी इसको हम लोग ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं। मैप में देखेंगे, ठीक है, अच्छे से मैप में क्लियर करेंगे तो हम लोग को ज़्यादा अच्छे तरीके से क्लियर होगा। यहाँ पे आप देख पाओगे ये मैप है इंडिया का, ऊपर आपको चाइना देखने को मिलेगा। ये है यारलुंग ज़ैंगबो रिवर, ये इस तरीके से आ रही है, और उसके बाद आप देख पाओगे ये अंदर आई, इंडिया के अंदर जैसी आ जाती है इसको हम लोग ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं। नाउ इस वाले एरिया में ही यहाँ पर यही आसपास ये हाई, हाईवे बनाया गया है, ठीक है, जिससे कि यहाँ पर एक आप कह सकते हो कि डेवलपमेंट हुआ है चाइना का, लेकिन हमारे बॉर्डर के पास ही हुआ है, जिससे कि डिस्प्यूट होने के खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। नाउ इस हाईवे से क्या होगा, चाइना को ऑब्वियसली बात है बेनिफिट मिलेगा, दो शहर को कनेक्ट करने वाला, एक न्यांगजी सिटी और मेडोक।
अब यहाँ पे ये दोनों ही के बीच में पहले जो डिस्टेंस था वो 346 किलोमीटर का था, नाउ अब ये हाईवे बन गया है तो ये कम हो जाएगा, ट्रैवल टाइम भी कम लगने वाला है। पैसा जो इसके अंदर लगा है वो 310 मिलियन डॉलर के आसपास यहाँ पे पैसा लगाया गया है। इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुका था 2014 में, ठीक है। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, इसका आपको ध्यान रखना है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे पेज नंबर 10 पर तो काफ़ी सारे आर्टिकल कोविड से रिलेटेड हैं, तो उनको हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे बात करी जा रही है जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं जयशंकर साहब, ये जो है मी, आ, मीटिंग कर सकते हैं यूएस वैक्सीन मेकर के साथ, ताकि हम लोग अपनी कंट्री के अंदर जो आज के टाइम पर वैक्सीन शॉर्टेज देखने को मिल रहा है उसको हम पूरा कर सकें, यूएस से हम लोग खरीद सकें। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे गवर्नमेंट ने यहाँ पर आप कह सकते हो ये कोशिश करी है कि जिस तरीके से हमारे यहाँ वैक्सीन शॉर्टेज दिख रहा है उसको टैकल करने के लिए हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर साहब ये डिस्कस करेंगे प्रोक्योरमेंट, किस तरीके से हम लोग अमेरिका कंपनीज के साथ जो है अपनी वैक्सीन्स को ले सकते हैं, ठीक है, एक तरीके से वैक्सीन्स खरीद सकते हैं उनसे। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है ये जो मीटिंग होगी ये हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के साथ, साथ ही साथ यूएस की जो कंपनीज है उनके ऑफिशियल जैसे कि Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson, इन सब के साथ जो है मीटिंग होने वाली है। और डिस्कस क्या होगा मैंने आपको बता दिया, ताकि हम लोग जो है वैक्सीन को जल्द से जल्द अवेलेबल करवा सकें। ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आता है ये वाला। आज थोड़ा सा एनालिसिस अलग लग रहा होगा, है ना, क्योंकि इतनी एनर्जी नहीं रह गई, क्योंकि एक बार मैं 40 मिनट का लेक्चर रिकॉर्ड कर चुका तो एनर्जी इतनी बची नहीं है ना। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में ये बात करी गई है, देखो एक पर्सन जो है वो स्प्रेड कर सकता है कोरोना वायरस को लगभग 406 लोगों के अंदर, यानी 406 के अंदर और ज़्यादा स्प्रेड कर सकता है। अब यहाँ पर ये कहोगे इन्फॉर्मेशन किसने दी है, हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा इन्फॉर्मेशन आई गई है और ये सारी चीज़ों के ऊपर रिसर्च हुआ है। ये रिसर्च हुआ है यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया सैन डिएगो के अंदर और बताया गया है अगर एक बंदा है उसको अगर इन्फेक्शन है कोविड नाइन्टीन का, हायर इन्फेक्शन है और वो ऐसे ही घूम रहा है बिना सोशल डिस्टेंसिंग के, बिना किसी मास्क के, तो ऑब्वियस ही बात है वो कम से कम 406 और लोगों को जो है ये इन्फेक्ट कर सकता है। ऐसा डेटा यहाँ पे रिवील करा गया है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी है, दी गई है। देखो ऐसा बंदा एक दिन मास्क भी नहीं लगाएगा, जैसे हमने अभी डिस्कस किया, बिना मास्क लगाए एरोजोल से भी ये ट्रांसमिट हो रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है उसको इन्फेक्शन है तो एरोजोल्स वगैरह भी आएंगे, ठीक है, और मास्क भी नहीं लगा रखा है, सोशल डिस्टेंसिंग भी नहीं है, कोई प्रिकॉशंस ले ही नहीं रहा है बंदा, तो फिर उसके बाद यहाँ पर क्या हो सकता है, इतना ज़्यादा केसेस फैला ही सकता है इंसान। ओके, ऑब्वियस सी बात है ये जो कोविड पूरा दुनिया में जो आज के टाइम पर फैला हुआ है वो भी स्टार्ट तो कहीं ना कहीं से हुआ होगा, ठीक है। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल। देखो यहाँ पर बात करी गई है जो कि डेली बेसिस पर आपको देखने को मिलता है कि हमारी कंट्री में पिछले 24 घंटे के अंदर कितनी कोविड के केसेस निकल कर आए हैं, कितनी डेथ हुई हैं। तो 2.5 लाख केस, केसेस निकल कर आए हैं, उसके बाद 3700 के आसपास डेथ हुई हैं in a last single day, ठीक है, एक सिंगल डे का स्पाइक है ये, मतलब जो केसेस है वो हम लोगों को कम होते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन डेथ जो है वो उतनी की उतनी नजर आ रही है।
नाउ आते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, that is world section. यहाँ पे आता है एक आर्टिकल, देखो बात करी गई है इसराइल ने बहुत सारे वापस से एयर स्ट्राइक कर दिए हैं, कहाँ पर, गाजा पट्टी के ऊपर। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप देख पाओगे, इसराइल ने थर्सडे में, मतलब आज की आज फ्राइडे है, कल के दिन बहुत सारे इन्होंने एयर स्ट्राइक करे गाजा पट्टी के ऊपर, और उसके रिटेलिएशन में हमास ने भी, जो गाजा पट्टी में रहता है, उसने भी बहुत सारे रॉकेट बरसा दिए हैं इसराइल के ऊपर। मतलब ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये लगभग बढ़ता ही जा रहा है, इसका कोई सोल्यूशन हम लोग को नज़र आ नहीं रहा है। चलो मैं आपको कॉन्फ्लिक्ट थोड़ा सा समझाता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यह है इसराइल का मैप, यहाँ पे आप देख पाओगे नीचे है इसराइल, और यहाँ पे जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है आज के टाइम का वो इसराइल और फ़लस्तीन के बीच में चल रहा है। नाउ यहाँ पे फ़लस्तीन कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जो ऊपर वेस्ट बैंक वाला रीजन है यहाँ पर पैलेस्टीनियंस रहते हैं, और उसके बाद जो गाज़ा पट्टी वाला रीजन है यहाँ पर भी पैलेस्टीनियंस ही रहते हैं। डोंट वरी, मैं एक ना एक दिन जरूर इसकी हिस्ट्री लेके आने वाला हूँ। मतलब इसराइल और पैलेस्टीन की कंप्लीट हिस्ट्री कवर करेंगे एक ना एक दिन, मतलब ये क्या बात हो गई, ठीक है। हाँ मतलब जल्दी कवर करेंगे यार, होता क्या है ना टाइम मैनेज नहीं हो पाता तो, लेकिन आ, मेरे को सारी चीज़ें प्रिपेयर रखी हुई हैं, बस खाली रिकॉर्ड करना है अच्छे से, थोड़ी सी पीपीटीज़ वगैरह थोड़े से और अच्छे से क्रिएट करनी है, और उसके बाद मैं आपको ज़रूर ये इसकी हिस्ट्री ज़रूर बताऊंगा, बहुत इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है, ठीक है, इसराइल और पैलेस्टीन के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में। मतलब इसराइल तो पहले यहाँ पर था ही नहीं, ठीक है, पूरा यहाँ पर पैलेस्टीन लोग आए, ठीक है, फिर ज्यूज़ अरब्स इनके बीच में जो लड़ाई चली, समझाऊंगा कैसे दिन। ओके, नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो हमारा जो गाज़ा पट्टी वाला रीजन है यहाँ पर, और ये जो वेस्ट बैंक वाला रीजन है यहाँ दोनों तरफ पैलेस्टीनियंस ही रहते हैं, लेकिन दोनों एरिया में डिफरेंस क्या है, जो ये गाज़ा पट्टी वाला रीजन है यहाँ पर हमास रहता है, और हमास क्या है, हमास एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है according to the various countries, जैसे कि यूएस और यूके के द्वारा। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें तो अभी जो इसराइल का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है वो इस वाले गाज़ा वाले रीजन से चल रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो वेस्ट बैंक वाला रीजन है यहाँ पर भी पैलेस्टीनियन तो रहते हैं, लेकिन यहाँ पे इसराइल का भी काफ़ी हद तक कंट्रोल है, तो यहाँ से ज़्यादा डिस्प्यूट नहीं क्रिएट होते हैं, डिस्प्यूट गाज़ा पट्टी से ज़्यादा क्रिएट होते हैं। तो आप देख पाओगे आज के टाइम पर हो क्या रहा है कि देखो जो गाज़ा में हमास है वो लगातार रॉकेट बरसा रहा है और इसराइल भी यहाँ से एयर स्ट्राइक कर रहा है। नाउ हमने अभी देखा कि थर्सडे में इनके बीच में वापस से ये विवाद देखने को मिला है, वापस से एयर स्ट्राइक हुई है, रॉकेट बरसाए गए हैं। ओके, नाउ इसी बीच में बहुत सारे लोगों की जान भी जा रही है। अब यहाँ पर देखते हुए यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने यह भी बोला है कि जल्द से जल्द हम लोग को यहाँ पर डी एस्केलेशन करना चाहिए, यहाँ पे सीज फायर करना चाहिए, यानी कि युद्ध विराम लगाना चाहिए, जल्द से जल्द ये युद्ध को ख़त्म करना चाहिए, ऐसा यहाँ पर बोला गया है यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन के द्वारा। नाउ देखो एक्सपेक्ट ये करा जा रहा है कि जल्द से जल्द हम लोग अगले 24 घंटे के अंदर ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि निगोशिएशंस हो जाएं, बातें हो जाएं इनके आपस के बीच में, हम लोग सोल्यूशन लेकर आ, आ जाएं। लेकिन अभी हम लोग फोकस करने वाले हैं आने वाले टाइम पर कि और क्या सिचुएशन आती है, डेली बेसिस पर और आर्टिकल्स आएंगे, हम लोग कवर करते रहेंगे। और उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात करी गई है श्रीलंका का जो पार्लियामेंट है उन्होंने पास किया है एक बिल। वो बिल किस चीज़ के लिए है? पोर्ट सिटी के लिए। आपको मालूम होगा श्रीलंका के अंदर एक कोलंबो पोर्ट सिटी है और इसको डेवलप करा है चाइना ने, ठीक है। चाइना ने खूब पैसा लगाया है, खूब इन्वेस्टमेंट किया है, चाइना ने बहुत ने बहुत इन्वेस्टमेंट किया है श्रीलंका के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे चाइना के द्वारा एक तरीके से बैक करी हुई है, पूरी तरह से फंड करी हुई पोर्ट सिटी है। अब यहाँ पे पार्लियामेंट ने पास कर दिया एक बिल, कंट्रोवर्शियल बिल पास किया है। देखो इस पोर्ट सिटी के अगेंस्ट में बहुत सारे लोग हैं श्रीलंका के अंदर, वो बोल रहे हैं कि देखो यहाँ पे इतना बड़ा आपने पोर्ट सिटी बनाया है जो कि सिंगापुर को टक्कर दे रहा है, दुबई को टक्कर दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि चाइना ने पैसा लगाया है, अब चाइना ने पैसा लगाया है तो इससे क्या होगा, श्रीलंका की जो सोवरेनिटी है उसको काफ़ी ज़्यादा खतरा पहुँचेगा, ऐसा यहाँ पे बहुत सारे लोगों के द्वारा कहना है। लेकिन यहाँ पे सरकार क्या सुने, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे इतनी इन्होंने लोगों ने यही मुद्दा उठाया है कि जो श्रीलंका की सोवरेनिटी है उसको यहाँ पे काफ़ी हद तक खतरा हो सकता है। लेकिन यहाँ पे सारी चीज़ें सक्सेसफुली हो चुकी हैं, बिल बिल पास हो चुका है। यहाँ पे आप देख पाओगे 1.4 बिलियन के आसपास जो 1.4 बिलियन डॉलर जो हैं कोलंबो पोर्ट सिटी के लिए यहाँ पे लॉन्च करे गए थे साल 2014 में। ओके, नाउ चाइनीज़ प्रेसिडेंट जब विजिट करे थे श्रीलंका के अंदर तब की बात है। अब आप देख पाओगे पोर्ट सिटी लगातार एक तरीके से इसका जो व्यू है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है तो आपको ध्यान रखना है कोलंबो पोर्ट सिटी कहाँ पर है, श्रीलंका के अंदर इसको चाइना फंड कर रहा है। और इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि देख पाओगे तमिल के काफ़ी सारे एमपीज़ हैं वो ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं यहाँ पर। यहाँ पर मतलब श्रीलंका के अंदर काफ़ी लंबा इशू चल रहा है आज के टाइम पर, ठीक है। ज़्यादा लोग आ, सरकार फेवर में है कि हाँ चलो पोर्ट सिटी बननी चाहिए, और बाकी सारे जो अपोजिशन वाले लोग हैं वो इसके फेवर में नहीं है कि नहीं ऐसी पोर्ट सिटी को नहीं बनना चाहिए जो कि चाइना इसको बैक करे, क्योंकि आने वाले टाइम पे हो सकता है चाइना पूरी तरह से अपना कंट्रोल दिखाए, क्योंकि आज के टाइम पर इतना ज़्यादा लोन दे दिया है चाइना ने श्रीलंका को, बिल्कुल पाकिस्तान वाली हालत कर रखी है। और इनफैक्ट श्रीलंका श्रीलंका चाइना ने ही नहीं बहुत सारी कंट्रीज से उन्होंने लोन ले रखा है कि इनको इसको चुकाने में भी लोन चाहिए, चुकाने के लिए भी लोन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो। फिर उसके बाद जो कंट्री बोलती है वही करना पड़ता है, ऐसी सिचुएशन हम लोग को देखने को मिल जाती है। नाउ आते हैं आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ, और इसी के ऊपर आज का थंबनेल देखने को मिलेगा, दुनिया का एक सबसे बड़ा आइसबर्ग, ठीक है, सबसे बड़ा आइसबर्ग टूट चुका है एंटार्क्टिका के अंदर। और यहाँ पे ये रिपोर्ट दी है ईएसए ने, और आपको ध्यान रखना है इस आइसबर्ग का नाम रट लेना है, न्यूज़ के अंदर है, चाहे वो वनडे एग्जाम में पूछा जा सकता है या फिर कहीं भी पूछा जा सकता है। इसका नाम है ए सेवेंटी सिक्स। तो आप देख पाओगे ये जो एंटार्क्टिका है नीचे आपको देखने को मिलेगा नीचे की साइड में, उसके वेस्टर्न रीजन में यहाँ पर क्या हुआ है, जो टुकड़ा है ये टूटकर अलग पानी में तैरने लगा है, और ये दुनिया का सबसे लार्जेस्ट सबसे बड़ा आइसबर्ग है। ओके, सिचुएशन क्या बताई गई, क्या रीजन हो सकता है इसके पीछे का? एक क्लाइमेट रीजन, क्लाइमेट चेंज बहुत बड़ा रीजन हो सकता है। मतलब आज के टाइम पर हम देख रहे हैं टेम्परेचर लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, उसकी वजह से यहाँ पर ये सिचुएशन देखने को मिल रही है। इनफैक्ट हमारे ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं और भी बहुत सारी सिचुएशन क्रिएट हो रही है आज के टाइम पर। ओके, तो यहाँ पर क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है, हमारा टेम्परेचर गर्म होने का रीज़न बहुत बड़ा हो सकता है। उसके बाद ये बोला गया है इसका जो साइज़ है वो इतना बड़ा है कि स्पेन के अंदर एक आइलैंड है, स्पेनिश आइलैंड है मेजोरका, ठीक है, उससे भी बड़ा यहाँ पर इसका साइज़ था। और साइज़ आप देख पाओगे 170 किलोमीटर का ये लंबा आइसबर्ग, 25 किलोमीटर चौड़ा, और जो इसका एरिया है वो है 4320 स्क्वायर किलोमीटर। ये टूट कर गिर चुका है वेडल सी के अंदर, और वेडल सी के अंदर इस समय ये तैर रहा है। ओके, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है ये टुकड़ा है ए सेवेंटी सिक्स, आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। यहाँ पे कुछ इमेजेस आ रही हैं, यहाँ पे आप देख पाओगे वेडल सी है और ये एंटार्क्टिका वाला रीजन है, इसके वेस्टर्न साइड से टुकड़ा टूट कर इसमें तैरने लगा है। ओके, काफ़ी हद तक ये पॉपुलर होने वाला है न्यूज़। नाउ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पर पेज नंबर ट्वेल्व के ऊपर आते हैं, that is business section. देखेंगे इकोनॉमी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट आर्टिकल को। तो यहाँ पे बात करी गई गवर्नमेंट ने जो IT filing है यानी इनकम टैक्स रिटर्न के लिए आप फाइल करते हो, ठीक है, तो इसकी जो डेट है उसकी डेडलाइन को बढ़ा दिया गया है और डेडलाइन कर दी गई है तीस सितंबर की। अभी यहाँ पे कुछ इतनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है जो हम लोग अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ सकें। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलेगी यहाँ पर। देखो जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने अर्ज किया है, अर्ज नहीं किया है, अर्ज किया है किसको, सीसीआई को। सीसीआई क्या है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर जो है इनको बोला कि देखो आपको क्या करना पड़ेगा, आज के टाइम पर मार्केट को फ्रेंडली लेना पड़ेगा, मार्केट फ्रेंडली ट्रैक पर चलना पड़ेगा। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये सीसीआई। देखो ये क्या है, मैंने आपको बताया कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, ये हमारे लिए यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। कैसे देख पाओगे, इसको जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बोल सकते हैं, क्योंकि जीएस पेपर थ्री में एक टॉपिक है स्टैट्यूटरी बॉडीज़, तो यहाँ पर ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, तो आप ध्यान रखना है, जब यूपीएससी ने सिलेबस में दे रखा है ये टॉपिक तो हमें पढ़ना ही है। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, आप कह सकते हो हमारी सरकार की, जिसका मेन काम यह है कि हम कंपटीशन को मेंटेन करके रखें, हमारी कंट्री के अंदर जो कंपटीशन है वो चलता रहे, कोई मोनोपोली ना जनरेट हो, ठीक है। उसी वजह से जो हमारे पास पहले मोनोपोली वाला एक्ट था, monopoly and restrictive trade practice act, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है मोनोपोली का मतलब क्या होता है, सिंगल सेलर, मतलब एक बेचने वाला खरीदने वाले हज़ारों। तो यहाँ पर ये सिस्टम बंद हो, एक कंपटीशन क्रिएट हो, उसको देख के दूसरा बंदा भी आए और फिर सब एक दूसरे को देख देख कर आगे निकलने की कोशिश करें, एक कंपटीशन वाला एनवायरनमेंट क्रिएट हो। तो यहाँ पे हमारे पास जो पहले एक्ट था इसको रिप्लेस करके हमने कंपटीशन एक्ट 2002 को लेकर आए, और उसके बाद आप देख पाओगे जो ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसका मेन मकसद ये है कि आज के टाइम पर हम लोग कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट को, एक मजबूत कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट को बना सकें। ओके, और उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं, वही कंपटीशन को लेकर बताई गई है। हम लोग बात करते हैं मेन चीज़ के ऊपर जो है इसका फंक्शंस, फंक्शंस और रोल क्या है, इसका रोल क्या है मैंने आपको बताया। सबसे पहले देखो, जो कोई भी अगर कंपटीशन के अंदर, जो भी हमारे यहाँ कंपटीशन चल रहा है, मार्केट मार्केट के अंदर कंपटीशन चल रहा है, ठीक है, व्यापार के अंदर कंपटीशन चल रहा है, अगर उसके अंदर कोई भी बुरा इफेक्ट आता है, सबसे पहले उसको ख़त्म करना, कोई भी एडवर्स इफेक्ट आता है उसको ख़त्म करना और ज़्यादा से ज़्यादा कंपटीशन को प्रमोट करना, कंज्यूमर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने का काम करती है ये बॉडी। ओके, और साथ ही साथ जो कंपटीशन से रिलेटेड कुछ इश्यूज आते हैं, कुछ दिक्कतें आती हैं, तो उसके रिगार्डिंग में ये, ये क्या करती है, मदद करती है, ये ओपिनियन देती है, पब्लिक अवेयरनेस, लोगों में जागरूकता फैलाती है, कॉम्पिटिशन इश्यूज़ के रिगार्डिंग ये ट्रेनिंग देती है लोगों को कि ताकि लोग कॉम्पिटिशन के रिगार्डिंग जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनसे लड़ सकें। ओके, मतलब कंट्री के अंदर कॉम्पिटिशन को मेंटेन करने का काम ये करती है। नाउ यहाँ पे इनसे बोला गया है सीसीआई से कि आपको एक फ्री मार्केट अप्रोच रखना पड़ेगा, क्योंकि आज के टाइम पर कोविड नाइन्टीन का एक एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा है, तो आज के टाइम पर हमें बिल्कुल फ्री मार्केट अप्रोच रखना है।
ठीक है, ताकि हम लोग इससे लड़ सकें। उसके बाद आती है नेक्स्ट आर्टिकल, यहाँ पे आप देख पाओगे आईसीआरए एक रेटिंग एजेंसी है, जैसे हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, ये रेट करके बताती है। तो इन्होंने ये बताया कि जो हमारा ऑटोमोबाइल सेक्टर है वो काफ़ी हद तक डाउन होता हुआ नजर आ रहा है और हो सकता है आने वाले टाइम पे भी हम लोग इसका जो ग्रोथ है वो कम ही देखें। ऑटोमोबाइल सेक्टर आप देख पाओगे कौन से हो गए, जो हमारी, जो हमारे व्हीकल्स हो गए, मतलब व्हीकल्स वगैरह आज के टाइम पर परचेज नहीं करे जा रहे हैं due to the COVID nineteen second pandemic, due to the COVID nineteen pandemic second wave. Okay, now बढ़ते हैं आज के एडिटोरियल सेक्शन की तरफ, देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल। नाउ यहाँ पे दो तीन एडिटोरियल हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला एडिटोरियल यहाँ पे आप देख पाओगे, ये बोला जा रहा है कि जो सेंटर है, सेंटर की क्या ड्यूटी है, उसकी ड्यूटी ये नहीं है कि स्टेट्स को छोड़कर चले जाए, ठीक है, यानी कि सेंटर और स्टेट को मिलकर काम करना पड़ेगा। नाउ ये टॉपिक आपके लक्ष्मीकांत में भी कवर किया गया है, सेंटर स्टेट रिलेशंस करके, तो आप जाकर उसको भी पढ़ सकते हो। लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया मैं आपको बता देता हूँ। आज के टाइम पर आप देख पाओगे सेंटर के पास काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है और हमारी कंट्री कौन सी, हमारी क्वाजी फेडरल कंट्री है। Now federal country कौन सी होती है, देखो हमारे यहाँ जो फेडरल स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, ठीक है, एक देखो आप जब पॉलिटी पढ़ोगे तो आपको देखने को मिलेगा, एक होता है यूनिटरी स्ट्रक्चर, ठीक है, दूसरा होता है फेडरल स्ट्रक्चर। यूनिटरी स्ट्रक्चर में सारी पावर्स किसके हाथ में होती हैं, सेंटर के हाथ में होती है, केंद्र सरकार के हाथ में, जैसे जापान वगैरह में होता है, ठीक है, फ्रांस में होता है। नाउ फेडरल स्ट्रक्चर में क्या होता है कि देखो जो पावर्स होती हैं वो सेंटर और स्टेट के पास होती हैं, ठीक है, सेंटर के पास भी पावर्स होती हैं और स्टेट के पास भी पावर्स होती हैं। तो हमारी कंट्री में कौन सा है, हमारी कंट्री में जो है ये फेडरल स्ट्रक्चर है और साथ ही साथ यूएस के अंदर भी ये फेडरल स्ट्रक्चर ही देखने को मिलता है। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे सेंटर और स्टेट के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि देखो आज के टाइम पर क्या करना पड़ेगा, हम लोग को सेंटर और जो स्टेट लेवल है दोनों को एक दूसरे को म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग करके चलना पड़ेगा, तभी हम लोग आगे जाकर डेवलपमेंट की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि हम आगे मिलकर काम कर सकें। उसी तरीके से जो हमारे देखो यहाँ पे अब ये बताया गया है जो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, इन्होंने वर्चुअल मीटिंग करी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के साथ, ठीक है, स्टेट के ऑफिशियल के साथ, मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो स्टेट के साथ मीटिंग कर रही है आज के टाइम पर, ताकि हम लोग कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन को रिव्यू कर सकें। यही बेस्ट फंडा है आज के टाइम पर इन चीज़ों से लड़ने के लिए, ये हमें पहले से अप्रोच करके चलना था। उसी तरीके से जो हमारे यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर हैं रमेश पोखरियाल साहब, इन्होंने भी एक वर्चुअल मीटिंग करी है, आप कह सकते हो स्टेट्स के साथ, ताकि जो है ये एग्जामिनेशन को लेकर क्लास ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन को रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व किया जाए, ठीक है। तो आप देख पाओगे इस तरीके से यहाँ पर ये काम किया जा रहा है, तो ये होना भी चाहिए। अब आपको करना क्या है, यहाँ से अब आप लक्ष्मीकांत में देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें पढ़ने के लिए वहाँ पे भी जाकर पढ़ सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको बस खाली क्या ध्यान देना है, सेंटर स्टेट के रिलेशंस को पढ़ना है। पूरा चैप्टर है, बहुत लंबा टॉपिक है ये। इसके अंदर आपको देख पाओगे लेजिस्लेटिव रिलेशंस होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस होते हैं, फाइनेंशियल रिलेशंस होते हैं, और जो ये आपको देखने को मिलेंगे, आप कह सकते हो कि यहाँ पर आर्टिकल 245 से लेकर जो आर्टिकल 245 से लेकर आर्टिकल 255 तक लेजिस्लेटिव रिलेशंस होते हैं और आर्टिकल 256 से लेकर आर्टिकल 263 तक एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस हैं। आर्टिकल 264 से लेकर 293 तक फाइनेंशियल रिलेशंस हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर अच्छे से आपको डिस्क्राइब करके दिया हुआ है बुक के अंदर लेजिस्लेटिव रिलेशंस कौन से होते हैं, ठीक है, सेंटर स्टेट के अंदर टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन को कौन मैटर करता है, सब्जेक्ट मैटर जुरिस्डिक्शन स्टेट देखता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप वहाँ पर जाकर एक बार देख सकते हो कि वो पूरा का पूरा रिव्यू करना पड़ेगा, वो एक घंटे का टॉपिक हो जाएगा, तो हम यहाँ पर नहीं चाहते कि इसमें एक घंटे हम लोग लगा दें। ओके, हाँ कोशिश करेंगे, मैं देखो बहुत सारी चीज़ें लाने वाला हूँ, मेरी कोशिश ये रहने वाली है, बस थोड़ी सी वेट, थोड़ा सा वेट और करना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें मैं लाने वाला हूँ। ऑब्वियस सी बात है, मैंने काफ़ी पहले ये चीज़ें बोली थी और बहुत चीज़ें सोच रखी हैं कि बहुत सारे मटेरियल आपको मैं यहाँ पर प्रोवाइड करवाऊँ इस चैनल के ऊपर। नाउ यहाँ पे आता है नेक्स्ट आर्टिकल। देखो नेक्स्ट आर्टिकल में यहाँ पे बात करी गई है बैलेंसिंग एक्ट को लेकर। अभी आपको ध्यान देना है कि मैंने इसराइल और फ़िलिस्तीन के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में आपको अभी डिटेल में बताया, ठीक है, क्या कॉन्फ्लिक्ट है, मतलब थोड़ी बहुत चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ी ली। नाउ ये कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आया और उसके बाद क्या हुआ, देखो जैसे कॉन्फ्लिक्ट बढ़ा उसके बाद यूएनएससी की मीटिंग हुई थी, आपको मालूम होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की। नाउ ये यूएनएससी क्या होता है पहले हम लोग पढ़ लेते हैं, then उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो देखो ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपको देखने को मिलेगा। हम इस सिक्योरिटी काउंसिल को एस्टेब्लिश किया था हमने यूएन चार्टर 1945 के थ्रू। उसके बाद यहाँ पे मेन जो काम है इसका वो ये है कि देखो इंटरनेशनली पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करना, दुनिया भर में शांति बना के रखना, सिक्योरिटी को मेंटेन करने का काम है इसका। काउंसिल के अंदर पंद्रह मेंबर्स देखने को मिलते हैं, पाँच परमानेंट मेंबर हैं, दस नॉन परमानेंट मेंबर हैं। और ये जो पांच परमानेंट मेंबर हैं ये कौन कौन से हैं, वो है US, Russian Federation, France, China और यूनाइटेड किंगडम। और जो इसमें दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, इंडिया भी यहाँ पर आता है, एक नॉन परमानेंट मेंबर है। और अगर हम बात करें वोटिंग की तो जो परमानेंट मेंबर है उनके पास ज़्यादा पावर होती है, ऑब्वियसली बात है परमानेंट मेंबर है तो पावर भी ज़्यादा होगी। और इनके पास वीटो पावर होती है एक तरीके से, अगर कोई हमें डिसीजन पास करना है तो सब मिलकर पास तो कर सकते हैं, लेकिन अगर एक भी किसी भी एक परमानेंट कंट्री ने इसमें नो वोट कर दिया तो वो वहीं पर रद्द कर दिया जाएगा। ओके, नाउ जो प्रेसिडेंट प्रेसिडेंसी है इसकी वो रोटेट होती रहती है। काउंसिल इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको न्यूयॉर्क के अंदर देखने को मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना है। ना हुआ क्या, अभी इस चीज़ को लेकर मीटिंग हुई, ठीक है, किस चीज़ को लेकर, इसराइल और फ़लस्तीन के कॉन्फ्लिक्ट को लेकर। नाउ उसमें क्या बोला गया, जो यू आ, हमारा इंडिया है, इंडिया ने क्या स्टेटमेंट दिया, इंडिया ने किसको सपोर्ट किया है उसके बारे में यहाँ यहाँ पे आर्टिकल है। देखो इंडिया ने एक तरीके से सपोर्ट किया है किसको, इंडिया ने सपोर्ट किया है फ़लस्तीन को, ऐसा यहाँ पे बोला गया। लेकिन फ़लस्तीन के साथ साथ इंडिया ने इसराइल को भी सपोर्ट किया है। जो इंडिया ने अप्रोच लिया है वो टू स्टेट सॉल्यूशन का है, मतलब कि हम लोग इसराइल को भी सपोर्ट करेंगे और फ़लस्तीन को भी सपोर्ट करेंगे, यानी कि जो फ़लस्तीन की मांग है उसको सपोर्ट करता है इंडिया। उसके बाद टू स्टेट सोल्यूशन को लेकर चले, मतलब कि जो आज के टाइम पर दोनों ही तरफ से जो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ है ये गलती दोनों की है। और उसके बाद जो इसराइल और आप कह सकते हो कि इसराइल और पैलेस्टीन का जो कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिला है, इसके बीच में ना बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है और इसकी निंदा करी है हम लोगों ने, ठीक है, और डेथ हुई है उसका दुख भी हम लोगों को। इनफैक्ट इस पूरे इशू के अंदर आप कह सकते हो एक इंडियन वेमेन है जिनकी भी डेथ हुई है, ठीक है, इंडियन वेमेन है। उसके बाद बातचीत करने को कहा है कि जल्द से जल्द यहाँ पे बातचीत करी जाए और दोनों कंट्रीज़ के बीच में एक डी एस्केलेशन का अप्रोच रखा जाए ताकि जो है ये दोनों कंट्रीज़ अलग अलग हो जाएं और जल्द से जल्द जो है यहाँ पर शांति हम लोग को देखने को मिले। उसके बाद नेक्स्ट एडिटोरियल यहाँ पे बात करता है फॉल्ट लाइन ऑफ पुअर के ऊपर। यहाँ पे क्या है बेसिकली आज के टाइम पर देख पाओगे जो कोविड नाइन्टीन है उसका सेकेंड वेव हम लोग को देखने को मिल रहा है, ज़्यादातर लोग इन्फेक्ट होते हुए नज़र आ रहे हैं। आप यहाँ पर ये बताया गया है कि इसका जो मेन मुद्दा है, इसका जो मेन कारण है हमारी कंट्री के अंदर जो ये फैलता हुआ नज़र आया है वो है हमारा काफ़ी कमज़ोर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर। हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी कमज़ोर है, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे इंडिया के अंदर कुछ डेटा बताया गया है कि आज के टाइम पर अगर हम देखें तो इंडिया के अंदर 85.7 फिजिशियंस हैं हर एक लाख पीपल के ऊपर। और उसी तरीके से देखो 2007 का सेवन का डेटा है और उसी तरीके से इसको हम कंपेयर करें बांग्लादेश के साथ या फिर पाकिस्तान के साथ, जापान के साथ, तो ये लोग कहीं ना कहीं आगे निकलते हुए नजर आएंगे। उसके साथ यहाँ पे आप देख पाओगे और भी बहुत सारा डेटा है जिसमें यहाँ पे बताया गया है कि जो इंडिया का जो अंदर आप देख पाओगे जो आज के टाइम पर सेकेंड वेव की सिचुएशन है, ये एक डायरेक्ट रिजल्ट है किसका, लो पब्लिक हेल्थ एक्सपेंडिचर का। यानी कि आज के टाइम पर हम लोग पब्लिक हेल्थ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा कम खर्चा कर रहे हैं, उसकी वजह से ये सब देखने को मिला है ना। उसके बाद यहाँ पे एक centre for economic data and analysis है, सेडा, इन्होंने यहाँ पर काफ़ी सारा डेटा दिया है और उन्होंने यहाँ पर यह भी बोला है कि अगर हम बात करें पिछले काफ़ी टाइम से जीडीपी का वन परसेंट है हम लोग खर्च कर रहे हैं, ठीक है। अभी भी आप देख पाओगे जीडीपी का हम कुछ ही मात्रा खर्च करते हैं अपने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर। अगर हम लोग हेल्थ सेक्टर पर नहीं खर्च करने वाले तो फिर उसके बाद हम लोग को ऐसी दिक्कत देखने को मिलेगी। तो हमें ये जो जीडीपी का कंट्रीब्यूशन है थोड़ा सा ज़्यादा करना पड़ेगा। और उसके बाद हेल्थ एक स्टेट सब्जेक्ट है, तो हम लोग करते क्या हैं, देखो सेंटर क्या करती है, हालांकि गवर्नमेंट को देखना चाहिए सारी चीज़ें, अगर स्टेट सब्जेक्ट है तो उसके बाद सारी चीज़ें थोप रखी हैं स्टेट्स के ऊपर, लगभग 68.6% तक चीज़ें दो है। तो हम लोगों को पहली चीज़ तो ऐसा नहीं करना चाहिए जो स्टेट्स के ऊपर हमने सारी चीज़ें थोप दी हैं। हम लोग यहाँ पर वो कर रहे हैं कि अब देखो हालांकि स्टेट सब्जेक्ट है तो हमें स्टेट के ऊपर ये सारी चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। ओके, मतलब कि यहाँ पे गवर्नमेंट है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसको भी काफ़ी बड़ा सपोर्ट देना पड़ेगा इसके अंदर, ठीक है, उसको ज़्यादा चीज़ ज़्यादातर चीज़ें को मैनेज करना पड़ेगा। नाउ सीडा ने यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें बताई हैं। देखो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे ज़्यादा यहाँ पे इंक्लूड करा गया है कि आपको हेल्थ केयर के ऊपर एक्सपेंडिचर को डेफिनेटली बढ़ाना पड़ेगा। और पिछले हम लोग 2010 से 2011 के बीच में अगर हम देखें और उसके बाद 2009 से 2020, यानी इस 10 साल का गैप देखें तो इसके अंदर केरला और दिल्ली ने बहुत ही बढ़िया काम किया है और ये काफ़ी टॉप पर आए इस चीज़ के अंदर। उसी के बाद अगर हम बात करें बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश की, तो ये लोग काफ़ी बॉटम पे रह गए। और इसी के साथ ओडिशा का नाम भी लिया गया, ओडिशा की काफ़ी तारीफ़ करी गई क्योंकि अगर हम बात करें तो ओडिशा को भी उतना ही टाइम मिला, लेकिन ओडिशा काफ़ी हद तक ग्रो हुआ अपने हेल्थ सेक्टर के अंदर, तो कहीं ना कहीं दोनों का अप्रोच रखना है। यहाँ पर स्टेट का भी अप्रोच रखना है, जैसा अभी हमने डिस्कस किया था, कोई भी इंडिया के अंदर फेडरल स्ट्रक्चर है, यहाँ पर सेंटर और स्टेट दोनों को मिलकर यहाँ पर काम करना है। उसके बाद यहाँ पे ये बोला गया इंडिया के अंदर आज देख पाओगे आज के टाइम पर यहाँ पे हाईएस्ट ओओपी देखने को मिलता है, मतलब आउट ऑफ पॉकेट, एक तरीके से आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर होता है। ये कैसे खर्चे होते हैं, मतलब कि हम लोग खूब पैसा देके दवाएँ खरीद रहे हैं, कि गए डॉक्टर के पास काफ़ी पैसा खर्च हो रहा है प्राइवेट हॉस्पिटल में, आप समझ सकते हो हॉस्पिटल्स के अंदर कितना कितना बिल आ जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पे जो मनी है वो स्पेंड कर रहे हैं हम लोग अपने खुद के ऊपर हेल्थ केयर के लिए, ठीक है। अगर यहाँ पे गवर्नमेंट काफ़ी अगर स्पेंड करती है पैसा हेल्थ केयर के ऊपर, हेल्थ सेक्टर पर गवर्नमेंट पैसा स्पेंड करती है, तो पैसा इतना लोगों का नहीं खर्च होगा। अगर हम बात करें जो 62% है टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर इंडिया के अंदर, वो ओओपी के अंदर देखने को मिला है, मतलब कि आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर है, वो लगातार यहाँ पे जाया जा रहा है, लगातार लोग खर्च कर रहे हैं अपने हेल्थ को मेंटेन करने के लिए। उसके बाद यहाँ पे मतलब कोई ट्रीटमेंट करवाने के लिए इतना पैसा खर्च होता है, आपको मालूम होगा। उसके बाद यहाँ पे देखो और भी चीज़ बोली गई है, बहुत सारे पुअरेस्ट स्टेट्स है जहाँ पर बुरी हालत और भी हो जाती है, ठीक है, बहुत सारे जहाँ पर और भी ज़्यादा गरीबी देखने को मिलती है। उसी के साथ यहाँ पर एक आर्टिकल ये इंक्लूड करा, देखो देखो यहाँ पर हमने पहले भी बता चुके हैं, क्या हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, गंगा के अंदर बहुत सारी डेड बॉडीज़ मिली थी, ठीक है। तो वही आर्टिकल आप मैंने क्या बोला था, देखो ये छोटे छोटे आर्टिकल ना एडिटोरियल के अंदर मेंशन हो जाते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पे मेंशन करी गई है। देखो बहुत सारे स्टेट्स के अंदर गरीबी देखने को मिलेगी, उसी की वजह से हमने अभी हाल ही में एक चीज़ देखी थी कि गंगा के अंदर बहुत सारी डेड बॉडीज़ देखने को मिली थी, ठीक है। और यहाँ पर क्योंकि लोगों के पास पैसा नहीं था, अफोर्ड नहीं कर पाए, तो लोग जो है सही से क्रियाक्रम भी नहीं कर पाए। और ऊपर से एक दूसरी बात यह है लोगों की डेथ क्यों हुई, क्योंकि हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा नहीं था। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर भी अगर अच्छा होता तो हम लोग कोविड से लड़ पाते अच्छी तरीके से। ना उसके बाद यहाँ पर और क्या चीज़ें मेंशन करी हैं कि सेंटर के पास काफ़ी ज़्यादा पावर्स है, सेंटर जो है ज़्यादा इसमें स्टेप उठा सकता है। इनफैक्ट यहाँ पर यह बोला गया सेंटर के पास आप कह सकते हो पीएम केयर फंड है, ठीक है। पीएम पीएम केयर फंड का इस्तेमाल करके हम लोग जो कि आज के टाइम पर कर रहे हैं कोविड से लड़ सकते हैं, उसके बारे में बताया गया है। डिजीज़ जो है काफ़ी आज के टाइम पर बढ़ते हुए नजर आएगी, देखो ऑक्सीजन वगैरह की कमी देखने को मिलेगी, तो यहाँ पर सेंटर और स्टेट दोनों को अप्रोच करके चलना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप लोग जो सेंटर है वो एक के ऊपर थोप दे, क्योंकि यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो सेंटर है, हमने पहले भी बहुत सारे एडिटोरियल डिस्कस करे हैं जिसमें ये बताया जा रहा है कि सेंटर जो है ये हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर हेल्थ सेक्टर को डायरेक्टली स्टेट के ऊपर थोप देता है, क्योंकि वो स्टेट का सब्जेक्ट लिस्ट है, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। और यहाँ पर और भी चीज़ें बोली गई हैं, देखो वैक्सीनेशन को जल्द से जल्द हम लोग को रैंप अप करना पड़ेगा ताकि हम लोग कोविड से लड़ सकें। और एट the last यहाँ पे क्या बोला गया है कि देखो जो ये प्रायोरिटी है, टॉप मोस्ट प्रायोरिटी हम लोग को हेल्थ केयर सिस्टम को एक टॉप मोस्ट प्रायोरिटी रखनी पड़ेगी, और जो सेंटर है एज वेल एज स्टेट्स है दोनों को मिलकर काम करना पड़ेगा। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। नहीं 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 नहीं, यहाँ पे आप देख पाओगे फ्राइडे में ये आर्टिकल आता है, एक इंटरव्यू है दो पर्सन के बीच में, आप ये इंटरव्यू जाकर रीड कर सकते हो। एक आर्टिकल ये रह गया है हमारा, यहाँ पर बात करी गई है आउटडेटेड नेचर ऑफ ब्यूरोक्रेसी के बारे में। देखो ये जो ब्यूरोक्रेसी है, ठीक है, एक तरीके से गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट सेक्टर है हमारा, तो ये जो आज के टाइम पर आप नेचर देख पाओगे काफ़ी पुराना हो चुका है और वही नेचर हम लोग आज के टाइम पर अपना रहे हैं। अब यहाँ पे हमने देखो, अभी हमने दो आर्टिकल डिस्कस किए जहाँ पे ये बताया गया प्राइवेट सॉरी सेंटर और स्टेट को मिलकर काम करना पड़ेगा। ना इस आर्टिकल में एक बात बोली गई है, वो है प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर, इन दोनों को मिलकर अप्रोच रखना पड़ेगा। हमारा जो पहले का सिस्टम देख पाओगे तो हमारे में बहुत सारी चीज़ें ये देखने को मिलेंगी। जो ब्यूरोक्रेसी है वो हमारा पहला ओल्ड ट्रेडिशन बात कर रहा हूँ, जो पहले के ज़माने वाली ब्यूरोक्रेसी देखने को मिलेगी, वहाँ पर ये दो चीज़ें देखने को मिलती हैं, एक जनरल लिस्ट और एक स्पेशल लिस्ट। जनरल लिस्ट के अंदर आपको आईएएस और स्टेट सिविल सर्विस वाले सारे ऑफिशियल्स देखने को मिल जाएंगे जो भी हमारे सिविल सर्वेंट है। अब कोशिश क्या है, यहाँ पे ये बोला जाता है सिविल सर्वेंट एकदम टॉप पर है, ठीक है, टॉप प्रायोरिटी है। नाउ उसी तरफ अगर हम बात करें स्पेशलिस्ट के अंदर तो डॉक्टर्स वगैरह आ जाएंगे, ठीक है। आज के टाइम पर कोविड के टाइम पर किसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, डॉक्टर्स की ज़रूरत है, लेकिन यहाँ पे प्रायोरिटी किसको, जो टॉप पर है वो अभी भी कौन है, वो है आईएएस ऑफिसर जो सिविल सर्वेंट्स है। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि इस अप्रोच को बदलना पड़ेगा। नई अप्रोच क्या है, वो लीडरशिप है। लीडरशिप पोजीशन के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से, जो सिचुएशन होगी उसके हिसाब से लीडरशिप होनी चाहिए। जो लीडरशिप ऑफ फंक्शन है, जो पर्सन है अपने अपनी एक्सपर्ट है अपनी भी किसी भी एक नॉलेज पर्टिकुलर फील्ड के अंदर, उसको यहाँ पे प्रायोरिटी देनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कोई भी ऊपर हो, ठीक है। उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है छोटे सा, और यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया है। और in fact at the last यहाँ पे ये अप्रोच बताई गई है, जो उसका सोल्यूशन वो यह है कि ऐसा नहीं है कि पब्लिक ऊपर है प्राइवेट ऊपर है। देखो पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर और जो सिविल सोसाइटी है, सबको मिलकर काम करना पड़ेगा, इन सबको वर्क करना पड़ेगा टुगेदर, यानी कि साथ में मिलकर काम करना पड़ेगा, ताकि अगर आप लोग को एक पब्लिक सर्विस डिलीवरी देनी है तो अच्छी आप तभी दे पाओगे जब सब मिलकर काम करेंगे, ठीक है। उसी तरीके से सेंटर और स्टेट को मिलकर काम करने का वो काम करना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। ओके, तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर वापस से डिस्क्राइब करी गई हैं। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.